Hello students, आपका स्वागत है हमारे चैनल Crash Biology पर। यहाँ पे हम पढ़ाते हैं बीएससी से रिलेटेड बॉटनी। आज हम पढ़ाएंगे BSc 1st year के 2nd semester की यूनिट 1। इससे पहले हम एक वीडियो में सिलेबस का डिस्कशन कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप वो वीडियो देख लीजिए, जिससे कि आपको पता चल जाए आपको सिलेबस में पढ़ना क्या है 2nd semester में। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज स्टार्ट करते हैं हम यूनिट 1। फर्स्ट यूनिट का नाम है Introduction to Archegoniates And Bryophytes। मतलब हमें इसमें पता, पढ़ाई करनी है किस किस के बारे में, Archegoniates और Bryophytes के बारे में। तो Archegoniates पहले हम पढ़ेंगे, उसके बाद हम देखेंगे Bryophytes। तो आज के लेक्चर में स्टार्ट करते हैं Archegoniates। पहले, सबसे पहले हम देखते हैं प्लांट किंगडम का क्लासिफिकेशन क्या क्या है। तो प्लांट किंगडम का क्लासिफिकेशन है, प्लांट किंगडम को क्लासीफाई किया गया है दो सब डिवीजन्स में। कौन कौन सी? क्रिप्टोगैमिया एंड फीनरोगैमिया। क्रिप्टोगैम्स और फीनरोगैम्स, ये टर्म सेम है, क्रिप्टोगैमिया और क्रिप्टोगैम्स और फीनरोगैमिया और फीनरोगैम्स। तो अब इसके बाद क्रिप्टोगैमिया को कौन कौन से डिवीजन में डिवाइड किया गया है? थैलोफाइटा, Bryophyta और टेरिडोफाइटा। थैलोफाइटा में क्या क्या होते हैं? जो, जिन प्लांट्स में सिर्फ थैलस होता है, for example algae. Bryophyta, Bryophytes जो कि आपने पढ़े हैं प्लांट्स, Bryophytes ट्वेल्थ क्लास में पढ़े होंगे। उसके बाद टेरिडोफाइट्स, और इसके बाद, अ, फीनरोगैम्स को क्लासीफाई किया गया है कौन कौन सी डिवीजन्स में? दो डिवीजन्स में, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। ये फेनोरोगैम्स को हम सीड प्लांट्स भी बोलते हैं क्योंकि इनमें सीड मिलते हैं हमें। तो अब इसके बाद हमें सबसे पहले क्या देखना है कि Archegoniates में कौन कौन से प्लांट्स आते हैं इस प्लांट किंगडम के डिवीजन में। इस प्लांट किंगडम के डिवीजन में आते हैं ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट और जिम्नोस्पर्म। इन तीन प्लांट डिवीजन्स को हम कलेक्टिवली क्या बोलते हैं? Archegoniates बोलते हैं। अब इसके बाद हम जानेंगे Archegoniates की डेफिनेशन क्या है। Archegoniates की definition, plants having archegonia as their female reproductive organ are called as archegoniates. Jin plants में archegonia as a female reproductive organ present होती है उनको हम Archegoniates बोलते हैं। मतलब जिनमें आर्किगोनिया होगी, जिन प्लांट्स में किस तरह से प्रेजेंट, फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के रूप में प्रेजेंट होगी, उन्हें बोलेंगे हम Archegoniates. It is found in archegoniate plants that is Bryophyta, Pteridophyta and gymnosperm. कौन कौन से डिवीजन है हमने पहले ही देख लिए, Bryophyta, टेरिडोफाइटा और जिम्नोस्पर्म। इन प्लांट्स में आर्किगोनिया फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन की तरह प्रेजेंट होती है।
अब हम देखेंगे व्हाट इज आर्किगोनियम। हमने ये तो पढ़ लिया कि आर्किगोनियम जिन जिन में प्रेजेंट होगी उन्हें हम archegoniates बोलेंगे। अब हम पता कर लेंगे कि आर्किगोनिया होती क्या है। आर्किगोनिया होता है, अ, प्लूरल और आर्किगोनियम होता है सिंगुलर, मतलब एक आर्किगोनिया, एक स्ट्रक्चर आर्किगोनियम, और बहुत सारे जब हम कलेक्टिवली बोलेंगे तो आर्किगोनिया। आई होप ये डिफरेंस आपको पता होगा। अब चलो देखते हैं। A mature archegonium is a flask-shaped structure with neck canal cells and with an egg in its venter. एक मैच्योर आर्किगोनियम क्या होती है? एक फ्लास्क शेप्ड स्ट्रक्चर होती है। फ्लास्क आपको पता होगा फ्लास्क क्या होता है, अ, ऐसे इस तरह से एक स्ट्रक्चर, इस तरह का स्ट्रक्चर प्रेजेंट हो जिसे हम बोलते हैं फ्लास्क। इस तरह का स्ट्रक्चर होगा, यूँ लॉन्ग लॉन्ग कनाल और नीचे इस तरह से, जैसे आपने सुराही पड़ी देखी होगी, सुराही उसे बोलते हैं फ्लास्क, फ्लास्क शेप स्ट्रक्चर। इस अर्किगोनिया का स्ट्रक्चर ऐसा ही होता है। ये है आर्किगोनिया, आपको थोड़ा समझ में आ रहा होगा आर्किगोनिया का स्ट्रक्चर इसी फ्लास्क, फ्लास्क जैसा दिख रहा है, तो इसीलिए इसको बोलते हैं flask shaped structure with neck canal cells and with an egg in its venter. तो क्या क्या होता है आर्किगोनिया में? नेक कनाल सेल्स होते हैं, एग होता है और वेंटर होता है। एग कहाँ प्रेजेंट होता है? वेंटर में प्रेजेंट होता है। एक स्ट्रक्चर होगा वेंटर, उसमें एग प्रेजेंट होता है। At the top of the neck of the archegonia there are four cover cells which become separated from the archegonium as soon as the gelatinization of the venter and neck canal cells is over. Archegonium के टॉप पे क्या होगा? फोर कवर सेल्स होंगे जो कि आर्किगोनियम से सेपरेट हो जाते हैं। अ, कब? जब वेंटर और नेक कनाल सेल्स का जिलेटिनाइजेशन ओवर हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। तो ये सब आपको अभी इतनी अच्छी तरह से समझ नहीं आएगा जब तक आप इन डिटेल ब्रायोफाइट और जे-, टेरिडोफाइट की स्टडी नहीं करेंगे। अब हम आर्किगोनियम का स्ट्रक्चर देखते हैं। आर्किगोनियम, ये है आर्किगोनियम एक फ्लास्क शेप्ड स्ट्रक्चर में, इसमें एग प्रेजेंट है मिडिल में, ये है एग और ये नीचे आर्किगोनियन सेल्स हैं, ये वेंटर सेल्स हैं जो इसको एनक्लोज करके रखे हुए हैं इस स्ट्रक्चर को, इंटरनल को, उसे बोलते हैं वेंटर, वेंटर कनाल सेल्स। और ऊपर, ऊपर की तरफ, अ, नेक, नेक प्रेजेंट हो, इस स्ट्रक्चर को हमने नेक बोला, और इसमें सेल्स कौन से हैं? नेक कनाल सेल्स। और ऊपर बताए गए थे जो कवर सेल्स, वो ये कवर सेल्स ऊपर प्रेजेंट है। अब हम देखते हैं यूनिक फीचर्स ऑफ archegoniates. Archegoniates के फीचर्स क्या क्या हैं, यूनिक फीचर्स जो कि archegoniates के हैं। The archegoniates seem to have originated from a monophyletic group of aquatic green algae.
Archegoniates कहाँ से ओरिजिनेट माने जाते हैं, कहाँ से वो इवॉल्व हुए हैं? एक्वेटिक ग्रीन एल्गी से। अब ग्रीन एल्गी आपने पढ़ी होगी एल्गी में, एल्गी टॉपिक में। एल्गी सबसे पहले प्लांट हैं जो कि इवोल्यूशन में आए। तो उन एल्गी के बाद क्या आए? Archegoniates. और Archegoniates में क्या क्या है? ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट और जिम्नोस्पर्म। तो इवोल्यूशन में सीक्वेंस क्या है? एल्गी, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म। इस तरह से प्लांट्स का इवोल्यूशन हुआ था। तो आर्किगोनिएट का ये एक फीचर है। Presence of female sexual organs are called archegonium and male sexual organs are called antheridium. जो फीमेल सेक्सुअल ऑर्गन्स होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं? आर्किगोनियम। ये तो डेफिनेशन ही है इनकी Archegoniates की, जिनमें आर्किगोनियम प्रेजेंट होगा as a female reproductive organ उनको बोलेंगे हम Archegoniates. तो फीमेल सेक्सुअल ऑर्गन कौन सा है? आर्किगोनियम। और मेल सेक्सुअल ऑर्गन एंथेरिडियम। ये दोनों याद रखिएगा। The presence of chloroplast containing chlorophyll A, B and carotene. तो इनमें कौन कौन सी क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट है? क्लोरो जो कि कौन कौन सी क्लोरोफिल को कंटेन कर कर रही हैं? क्लोरोफिल ए, बी और कैरोटीन। क्योंकि ये प्लांट्स हैं तो इनमें फोटोसिंथेसिस भी होगी, और फोटोसिंथेसिस होगी तो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स की ज़रूरत है। तो इसमें कौन कौन सी पिगमेंट्स हैं? क्लोरोफिल ए, बी और कैरोटीन। ये इसमें फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स प्रेजेंट हैं। The presence of multicellular gametophytic and sporophytic generation. इसमें ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन प्रेजेंट है इन प्लांट्स में, मतलब एक, एक, एक जनरेशन में गैमेटोफाइट होगा, दूसरे जनरेशन में क्या होगा? स्पोरोफाइट। गैमेटोफाइट क्या होता है? जो कि गैमेट्स बनाए, फर्टिलाइजेशन करे। स्पोरोफाइट जो अगली जनरेशन में प्लांट बनेगा वो sporophyte. Heteromorphic alternation of generation. Heteromorphic alternation of generation क्या होता है? हैप्लोइड गैमेटोफाइट एक जनरेशन में हो और डिप्लोइड स्पोरोफाइट अगली जनरेशन में हो, इसको बोलते हैं हीटरोमॉर्फिक ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। ये आप आगे पढ़ेंगे हर एक प्लांट पार्ट में, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म सब में पढ़ाया जाएगा आपको, तब आपको ज़्यादा क्लियर होके समझ में आएगा। Provides protection to their embryo, ये अपने एम्ब्रियो को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं। Male gametes are flagellated and motile in bryophytes, pteridophytes, Cycadales, Ginkgoales, while the female gamete is non motile. जो मेल मेल गैमीट है वो फ्लैजिलेटेड है, मतलब उसमें फ्लैजिला प्रेजेंट है, और मोटाइल है, मतलब मूवमेंट कर सकता है, एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है मेल गैमीट। किस किस में? Bryophytes में और टेरिडोफाइट्स में। टेरिडोफाइट्स में भी साइकेडेल्स और जिंकोल्स में। While the female gamete is non motile, और फीमेल गैमीट है वो मूवमेंट नहीं कर सकता, वो नॉन मोटाइल है। Water is needed for the fertilization in bryophytes and pteridophytes but not in gymnosperm. Water fertilization के लिए किस किस में नीडेड है? Bryophytes टेरिडोफाइट्स और किस किसमें नहीं है, किसमें नहीं चाहिए, जिम्नोस्पर्म में वाटर की नीड नहीं है। और वाटर की नीड है क्यों इन दोनों में भी फर्टिलाइजेशन के लिए, क्योंकि जो मेल गैमेट है वो तो मोटाइल है और फीमेल गैमेट के पास उसको जाना पड़ेगा, तो कोई मीडियम चाहिए जाने के लिए एक जगह से दूसरी जगह, तो इसीलिए वाटर की नीड है। तो ये हुआ यूनिक फीचर्स ऑफ Archegoniates. ये टॉपिक कंप्लीट हो गया। अब अगले टॉपिक में हम पढ़ाएंगे Bryophytes. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही देखते रहिए, आपकी स्टडी बढ़िया जाएगी। Thank you for watching.